नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम गोरखपुर और फूलपुर में जो उपचुनाव होने जा रहे हैं उस पर चर्चा करेंगे और उस पर बात करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश मौजूद हैं। NewsClick में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो ये दो उपचुनाव होने जा रहे हैं, एक तो डिप्टी चीफ मिनिस्टर की कॉन्स्टिट्यूएंसी, एक चीफ मिनिस्टर की कॉन्स्टिट्यूएंसी। इन दोनों पे हम अलग-अलग आते हैं। गोरखपुर से शुरुआत करते हैं। गोरखपुर एक बहुत बड़ी सीट है चीफ मिनिस्टर के लिए भी, और अगर हम ये आरएसएस BJP का पॉलिटिक्स देखें तो गोरखपुर उनके लिए एक महत्वपूर्ण सीट रहा है। BSP और SP एक साथ आ रहे हैं, तो ये सिग्निफाई क्या कर रहा है गोरखपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए?
देखिए, गोरखपुर पारंपरिक रूप से अगर देखा जाए तो वाकई भारतीय जनता पार्टी की सीट रही है। कई सालों से, कई बार से विधान लोकसभा में वो जीतते रहे हैं। विधानसभा में भी उनकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही है। लेकिन अगर वहाँ की जो आबादी है, वहाँ पर जिस तरह के सामुदायिक संरचना है समाज की, अगर उन सबको आप देखें तो भारतीय जनता पार्टी की जो राजनीति है और उस राजनीति का जो समाजशास्त्र है, ऐसा नहीं कि उसको बहुत सूट करने वाली ये सीट है, लेकिन चूँकि ये जो आ, मठ है वहाँ का, वो आप जानते हैं कि मध्यकाल में आ, ये वहाँ के जो उत्पीड़ित समाज के लोग हैं उनका एक बड़ा सांस्कृतिक या धार्मिक केंद्र था। बड़ी लड़ाइयाँ भी उस इलाके में हुई। यह भी महज संयोग नहीं है कि वही इलाका कबीर का भी रहा है। तो ये पूरा इलाका अगर आप देखें तो मध्यकाल से लेकर आधुनिक काल के बीच में भी तरह तरह के आंदोलनों का इलाका रहा है, किसान आंदोलनों का इलाका। लेकिन मठ ने बाद के दिनों में बहुत ही शातिराना ढंग से जो उनकी विरासत है उस विरासत को छोड़ करके और हिंदुत्ववादी हिंदू महासभा बल्कि यूँ कहा जाए, हिंदू महासभा के चीफ और उसके बड़े नेता रहे हैं उस मठ के पुराने नेता जिनके ये अपने को वंशज मानते हैं, राजनीतिक वंशज, तो इन लोगों ने मैनेज किया। इससे हुआ ये कि पूरा का पूरा जो सामाजिक राजनीतिक समीकरण है वो बदल गया, क्योंकि मठ के प्रति गरीबों में, उत्पीड़ित समाज के एक बड़े हिस्से में एक श्रद्धा भाव था। लेकिन फिर लोगों ने लड़ना भी शुरू किया। तो अभी जो चुनाव हो रहा है उसका अगर हम कॉन्टेक्स्ट, हमने जानबूझ कर ये आपको थोड़ी बैकग्राउंड आपके दर्शकों, आपके श्रोताओं को बतानी चाहिए। अब जो हालात हैं उसमें ये मुख्यमंत्री हैं, मठाधीश हैं, ठीक है, लेकिन आप मुख्यमंत्री हैं। मुख्यमंत्री के रूप में जो परफॉर्मेंस एक साल की है और मोदी जी की सरकार की जो परफॉर्मेंस चार साल की है, उसको, उसके मद्देनज़र अगर हम लोकसभा चुनाव से इसको केवल कंपेयर करें तो मुझे लगता है कि ये उचित नहीं होगा। लोकसभा चुनाव में तो five fifty one point eight zero percent vote उनको BJP को मिला था, SP को इक्यासी इक्कीस पॉइंट सेवन फाइव और BSP को सिक्सटीन पॉइंट नाइन फाइव, यानी कुल मिलाकर उनतालीस फीसदी के आसपास वोट मिला। लेकिन विधानसभा में चीज़ें बदल गईं बहुत जल्दी, इतनी जल्दी। तो मैं समझता हूं कि अभी भी अगर देखा जाए आज की तारीख में भी, तो वो समीकरण नहीं है जिसके आधार पर मीडिया का बड़ा हिस्सा आकलन या अटकल लगा रहा है कि BJP वहां अपराजेय है। देखिए, गोरखपुर में BJP अपराजेय कतई नहीं है। अगर सामाजिक संरचना को देखें, अगर वहां के राजनीतिक रुझान को देखें, कॉन्ट्रिक्शन जो BJP के अंदर है उसको देखें, मठ और जो बाहर है BJP, I mean अभी केंद्र में एक राज्य मंत्री हैं और उनके योगी Adityanath से निजी जो टकराव रहा है राजनीति में BJP के अंदर, वहाँ एक विधायक हैं जो डॉक्टर हैं, उनके साथ उनका कॉन्ट्रडिक्शन रहा है। और मेरी जो जानकारी है, और ये मीडिया में सभी सबके लिए आम है, कि योगी जी जिस आदमी को चाहते थे लोकसभा सीट देना, उसको लोकसभा टिकट नहीं मिला। तो एक तरह से, लेकिन हाँ, योगी Adityanath के लिए ये इसलिए बहुत महत्वपूर्ण सीट हो गई है क्योंकि अगर वो चुनाव हारते हैं वहाँ उनका कैंडिडेट, तो जाहिर है उनकी राजनीतिक प्रतिष्ठा, उनकी राजनीतिक हैसियत पार्टी में गिरेगी और सूबे में भी एक सवाल उन पर उठेगा। तो ये बहुत कांटे की लड़ाई है। जो विपक्ष ने उम्मीदवार बनाया है, खासकर सपा ने अपना उम्मीदवार, वो निषाद पार्टी के हैं। लेकिन एक निषाद पार्टी वहाँ एक छोटी पार्टी है, लेकिन निषाद पार्टी को उन्होंने अडॉप्ट कर लिया और उन्होंने अपने सिंबल से उनको चुनाव लड़ाया है, BSP सपोर्ट कर रही है। लेकिन Congress अलग चुनाव लड़ रही है और Congress ने जो उम्मीदवार दिया है वो एक महिला चिकित्सक हैं और बहुत अच्छी प्रतिष्ठा उनकी है। तो अब देखना यह है कि ये जो विपक्ष की जो लामबंदी जिसे कहते हैं चुनाव में, वो शायद नहीं हो पाई है, तो वो Congress कितना हित या अहित करेगी, इसमें ये देखने की बात है।
अगर फूलपुर की बात करें तो वो भी डिप्टी चीफ मिनिस्टर की सीट है, केशव प्रसाद मौर्य, और फूलपुर में जो जातिगत समीकरण है वो बिल्कुल BJP के पक्ष में नहीं थे पहले भी और आज भी, फिर भी BJP एक बड़े मार्जिन से वहाँ चुनाव जीत के आई थी। तो फूलपुर में अगर बसपा सपा साथ लड़ रहे हैं, हालांकि Congress का अलग कैंडिडेट है, तो फूलपुर में क्या राजनीतिक अंश, उसका राजनीतिक अंश क्या होगा, उसकी, उसका सिग्निफिकेंस क्या होगा आने वाले चुनाव में?
देखिए, मैं समझता हूँ कि फूलपुर एक ज़माने में पंडित नेहरू की सीट रही है, वहाँ से लोहिया भी चैलेंज की एक बार। I mean traditionally अगर देखा जाए तो जैसे गोरखपुर के बारे में मैं बता रहा था आपको, तो ये उससे बिल्कुल अलग जुदा रही है सीट काफ़ी हद तक। और वहाँ पर जनसंघ या स्वतंत्र पार्टी या हिंदू महासभा जैसे लोगों का कोई असर नहीं रहा है। डाउन ट्रॉडन, I mean जो उत्पीड़ित समाज है, शोषित जिसको कहते हैं समाजशास्त्र की भाषा में, ऐसे लोगों की बहुतायत था वहाँ फूलपुर में। अब ये ज़रूर है कि Congress के लंबे शासन में वहाँ पर काम नहीं हुआ, विकास नहीं हुआ, उसका एक असर पड़ा। और दूसरा कि एक समाजवादी जो अपने को कहने वाले लोग हैं, तो उन्होंने भी वहाँ पर राजनीतिक जो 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 एक जिस तरह का काम होना चाहिए था वो नहीं हुआ। तो आपस में ओबीसी की जो विभिन्न जातियाँ हैं या कम्युनिटीज़ हैं, क्योंकि भारत की सियासत में आप जातियों को बिल्कुल दरकिनार करके बात नहीं कर सकते, तो अगर देखा जाए तो गैर यादव ओबीसी की बहुतायत है वहाँ, और जो सबसे बड़ी पार्टी है ओबीसी की अपने को मानने वाली वहाँ है, अपने को सामाजिक न्याय की पार्टी बताने वाली, दरअसल वो यादव बहुल समुदाय, यादव यादवों का बड़ा हिस्सा उसमें है। हालांकि जो वो अद्भुत पार्टी है कि सामाजिक न्याय की बात करती है, मंडल की बात करती है, लेकिन जब राज्यसभा का मामला आता है तो देश के सबसे बड़े जो कारपोरेट फिल्मकार हैं उनकी फैमिली की जो एक कई सौ करोड़ की जो मालकिन है उनको टिकट देता है।
उनको टिकट देती है।
और ये ये आज की परंपरा नहीं है। जब वो सत्ता में होते हैं तो भी वो अंबानी और बड़े-बड़े जो देश के उद्योगपति हैं उन्हीं के लिए ज़्यादा काम करते हैं, गरीबों का वोट पाकर अमीरों का काम करना। तो एक अजीब विडंबना है उत्तर प्रदेश की सियासत में, इसे मैं विडंबना कहूँगा। और ये ज़रूर हमको लगता है हिंदी बेल्ट के दर्शकों को भी ये सोचना चाहिए इस पर कि आखिर वो BJP या आरएसएस के मुकाबले में जो विकल्प तलाशते हैं उस विकल्प की क्या त्रासदी है कि ये दोनों जो पार्टियां हैं इनके जो आज के टॉप लीडर हैं मुलायम सिंह यादव और मायावती, ये पूरी हिंदी बेल्ट में सबसे अवसरवादी और सबसे अविश्वसनीय नेता हैं। दोनों अनप्रेडिक्टेबल हैं, भरोसे नहीं कर सकते। आप मुलायम सिंह जी को देखिए, न्यूक्लियर डील के समय उनका जो स्टैंड था रातों रात कैसे बदल गया था, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शन में कैसे बदल गया था, क्या वो कहते हैं और क्या वो करते हैं कोई ठिकाना नहीं। ठीक मायावती जी का वही हाल है। आज वो उत्तर प्रदेश में सपा के कैंडिडेट्स को सपोर्ट कर रही हैं क्योंकि राज्यसभा में उनको सपोर्ट मिल रहा है या मिलता बताया जाता है, लेकिन वो कर्नाटक के भावी चुनाव में वो देवगौड़ा जी के साथ खड़ी हैं और BJP बहुत मस्त है इस बात को लेकर। BJP बहुत खुश है कि इससे कितना हमें फ़ायदा होगा। गुजरात के चुनाव में उन्होंने अलग से चुनाव लड़ा और इस तरह से उन्होंने BJP के खिलाफ एक बड़ी मोर्चेबंदी का जो एक प्रस्ताव था उसको खारिज किया। तो ये बड़े अवसरवादी कुछ फार्मूले हैं। तो लेकिन फूलपुर में मेरा ये मानना है कि चूँकि डिप्टी चीफ मिनिस्टर वहाँ पर हैं, उनकी वो सीट है, उनके इस्तीफे से खाली की गई सीट है और जो बड़ा हिस्सा है वो दरअसल वहाँ कुर्मी जो पटेल अपने को कहते हैं उनका है और दोनों पार्टियाँ सपा और BJP दोनों ने उन्हीं में से उम्मीदवार दिया है। BJP का उम्मीदवार संजोगवश बाहर का है जिसको सपा वाले काफ़ी भुनाने की कोशिश कर रहे हैं और सपा का कैंडिडेट लोकल है। अब ये इस बात पर निर्भर करेगा कि क्या BSP का जो पारंपरिक वोट फूलपुर में है, दलित वोट, क्या वो वाकई सपा के कैंडिडेट को ट्रांसफ़र होता है पूरी तरह या कम से कम 90 परसेंट के आसपास। अगर ट्रांसफ़र होता है और दूसरी जो और बिरादरियाँ हैं और जो कम्युनिटीज़ हैं जिनका BJP से कॉन्ट्रडिक्शन है, BJP की राजनीति से, अगर वो मोबिलाइज हो जाती हैं तो ये बहुत ही कांटे का और दिलचस्प चुनाव हो सकता है। और मेरे हिसाब से गोरखपुर से भी ज़्यादा ये चुनौतीपूर्ण चुनाव होगा BJP के लिए। अंतिम बात जो इस इस समीकरण पर जो आप पूछ रहे हैं, देखिए मैं ये इसलिए जाति और समुदाय की चर्चा कर रहा हूँ क्योंकि इन इलाकों में राजनैतिक तौर पे लोगों को लामबंद करने और गोलबंद करने की कोशिशें कम हुई हैं। और ये इस देश की अजीब स्थिति है कि आज़ादी के इतने साल बाद भी जब चुनाव होते हैं तो राजनीति एजेंडे महत्वपूर्ण नहीं हो पाते, जातियाँ महत्वपूर्ण हो जाती हैं। और BJP ने हाल के वर्षों में जो अपने को हिंदूवादी पार्टी कहती है, उसने जातियों के आधार पर बहुत आ, जिन जो जातिवादी दल कहे जाते हैं उनसे ज़्यादा जाति जातिवादी ढंग के फार्मूले तलाशे हैं चुनाव में वोट हासिल करने के लिए। इसीलिए उन्होंने पटेल कम्युनिटी में एक बड़ा मोबिलाइजेशन किया और समाजवादी पार्टी से और BSP से दोनों से पटेल समुदाय को अलग किया। एक ज़माने में पटेल समुदाय के नेता BSP में भी थे और सपा में भी थे, लेकिन आज की तारीख में जो पटेल कम्युनिटी उत्तर प्रदेश की है उससे उभरी हुई अनुप्रिया पटेल, जो सामाजिक न्याय की अपने को पक्की समर्थक मानती रही हैं, वो इस समय BJP की सेवा में है और केंद्र में राज्य मंत्री हैं।
अगर वोट शेयर्स को देखा जाए तो लोकसभा में दोनों सीटों पर BJP काफ़ी मतों से आगे थी, पर अगर विधानसभा में सेपरेट सीट्स को देखा जाए तो BSP SP का वोट शेयर कंबाइंड जो था वो BJP से ज़्यादा था। साथ ही पर विधानसभा चुनाव में Congress और समाजवादी पार्टी एक साथ चुनाव लड़ रहे थे। Congress ने आखिर इस जो पूरा गठबंधन है इसमें पार्टिसिपेट करने का फैसला आखिर क्यों नहीं लिया? क्योंकि Congress एक तरीके से अगर देखा जाए तो बसपा और सपा का वोट काटने का ही काम करेगा, तो ये क्या दर्शा क्या रहे है?
हाँ देखिए, एक और इस इस चुनाव का एक पहलू और है जो नेशनल मीडिया की नज़रों से ओझल या इग्नोर हुआ है या नज़रअंदाज हुआ है <clears throat> कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में बहुत छोटी छोटी पार्टियां हैं, जिन छोटी छोटी पार्टियों का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा और विधानसभा चुनाव में किया था, जैसे राजभरों की पार्टी। ये ये जो तथाकथित सामाजिक न्याय की जो राजनीति है ना भारत में, मंडलवादी राजनीति जिसे कहते हैं, दरअसल उसकी ये भयानक विफलता का सबूत है कि जो उत्पीड़ित समुदाय की पार्ट जातियां या बिरादरियां हैं, उन सबको जो लामबंद होना चाहिए था कहीं और एक अच्छे विचारों के साथ जोड़ना चाहिए था, ये सब अपने अपने जाति के झंडे उठा लिए। तो लोकदल जो एक जमाने का था चरण सिंह का, दमकिपा जो थी, जनता पार्टी बाद में बनी, ये सबके बिखराव का जो दुष्परिणाम सामने आया, क्योंकि आपके पास कोई बड़ा पॉलिटिकल एजेंडा नहीं था, आपके पास कोई आर्थिक बड़ा एजेंडा नहीं था, तो जातिवादी राजनीति और व्यक्तिवादी राजनीति का दुष्परिणाम हुआ कि हर जाति ने अपना झंडा उठा लिया। तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में राजभर की पार्टी हो गई, एक पार्टी निषाद की पार्टी हो गई, एक कम्युनिटी मुस्लिम कम्युनिटी की निकली तो उसने कहा कि हम पसमादा मुसलमानों का को वो करेंगे। एक पार्टी है पीस पार्टी, और पीस पार्टी के जो नेता हैं वो भी इस चुनाव में सपा-बसपा के कैंडिडेट को समर्थन दे रहे हैं।
पीस पार्टी।
माने वैसे तो सपा कैंडिडेट कहिए तो वो समर्थन दे रहे हैं। तो ये छोटी-छोटी पार्टियां पहली बार बरसों बाद एक जगह आई हैं। ये इस चुनाव का एक बहुत दिलचस्प पहलू है। अब रही बात Congress, <clears throat> देखिए Congress में मुझे ऐसा लगता है कि Congress में शायद असेसमेंट ये हुआ है कि हम जो उत्तर प्रदेश जैसे सूबे में <clears throat> जहां सियासत किसी बड़े आर्थिक मुद्दे या राजनीतिक एजेंडे पर उतनी नहीं है जितनी कास्ट और कम्युनिटी पर है, और Congress भी उसको उसी रूप में ले रही है, तो उन्होंने सोचा कि हमारा जो अपर कास्ट बेस रहा है एक ज़माने में, वो BJP की तरफ पूरी तरह चला गया, और हम जब गए मुलायम सिंह की या उनके अखिलेश की पार्टी के साथ तो वो पूरी तरह हमसे और निराश हो गया और लिहाजा वो BJP की तरफ गोलबंद हो गया। तो हम क्यों ना अपनी उस जो जो हमने खोया है जो जनाधार, तथाकथित जनाधार, उसमें फिर से कोशिश करें। और इसीलिए फूलपुर से उन्होंने एक ब्राह्मण कम्युनिटी कम्युनिटी के कैंडिडेट को दिया है, और गोरखपुर की जो उनकी कैंडिडेट हैं वो भी एक अपर कास्ट कम्युनिटी से आती हैं, लेकिन उन्होंने शादी दूसरे धर्म के एक व्यक्ति से की है, inter caste inter religion marriage किया है, और बहुत ही नेक वो व्यक्ति हैं महिला, और वो वो उनकी प्रतिष्ठा भी बहुत अच्छी है। लेकिन इस अच्छे कैंडिडेचर के बावजूद जो सियासी समीकरण हैं जिस तरह के उस पूर्वांचल में, वहाँ ये समस्या ज़रूर पैदा होगी। अब देखना है कि वो BJP की के ट्रेडिशनल वोट में कितनी सेंध लगाती हैं और फूलपुर का कैंडिडेट कितना लगाता है, ये एक बड़ा दिलचस्प पहलू है।
2019 को एक साल रह गए हैं और उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है, 80 सीटों के साथ आता है। भाजपा को अगर जो ये मेजॉरिटी मिली है उसमें उत्तर प्रदेश का एक बहुत बड़ा योगदान है। पर अगर बसपा और सपा एक साथ अभी आ रहे हैं और अगर 2019 में ऐसे होने की संभावना है तो भाजपा के लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो सकती है वहाँ पे। ये इसका जो 2019 के चुनाव है उस पर क्या असर पड़ेगा?
देखिए, मेरा ये मानना है प्रांजल कि 2019 के चुनाव में आ, एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी जो है वो बड़ी ताकत के रूप में रहेगी। मैं ये नहीं जानता कि सीटें कितनी मिलेंगी, मैं ज्योतिषी नहीं हूँ। ये ज़रूर है कि इतनी ताकत तो नहीं हासिल कर सकती है, ये तो असंभव सा है जो आज उसने हासिल किया है लोकसभा में पिछले चुनाव में। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि उत्तर प्रदेश में क्रेडिबल लीडरशिप नहीं है, एक भरोसेमंद लीडरशिप नहीं है, जो सांप्रदायिक जो BJP की राजनीति है, जो उत्पीड़न को बढ़ाने वाली राजनीति है। देखिए, इतनी मुठभेड़ हत्याएं हो रही हैं लोगों की, लेकिन क्या अद्भुत ये एक विडंबना है कि न तो मायावती जी खड़ी हो पाती हैं, न तो अखिलेश यादव खड़े हो पाते हैं। चंद्रशेखर रावण को, चंद्रशेखर जो दलित नेता, युवा नेता है, उसको गिरफ्तार किया गया। आप कल्पना कर सकते हैं कि किसी आंदोलनकारी को आप उससे सहमत हों या असहमत हों, एनएसए में इतने दिनों तक रख सकते हैं जमानत के बावजूद भी, लेकिन उसको जबरन रखा जा रहा है। बट उत्तर प्रदेश में कोई आंदोलन नहीं, वहाँ पर पिछड़े समुदाय के लोग मारे जा रहे हैं। ह्यूमन राइट्स कमीशन कह चुका है कई बार, पॉलिटिकल जो ऑब्जर्वर्स हैं, जो मीडिया में या बाहर के लोग हैं, वो ये बातें कह रहे हैं, लेकिन ज़मीन पर कोई आंदोलन नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि सपा और बसपा दोनों पार्टियां उत्तर प्रदेश की जो सेकुलर डेमोक्रेटिक रुझान की जनता है उसको फेल, आई मीन उसको उसको वो निराश ही नहीं कर रही हैं, उनके साथ वो आ, बल्कि यूँ कहा जाए अन्याय कर रही हैं। और ऐसे में मजबूरन वहाँ की जनता इनको अपने नेता के तौर पे स्वीकार करती है चुनाव में, क्योंकि टीना फैक्टर कि सोशल जस्टिस की जो तथाकथित पार्टी है उसमें कोई नया विकल्प नहीं है, दलित राजनीति की जो पार्टी है उसमें कोई नया विकल्प नहीं है, और दोनों से लोग क्षुब्ध हैं, लेकिन कोई नेता नहीं हो। और आज की तारीख में उत्तर प्रदेश में जहां कारपोरेट का इतना बड़ा माने स्टेक है, क्योंकि लोग चाहते हैं खासकर बड़े उद्योगपति घराने की उत्तर प्रदेश में कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा जाकर ज़्यादा से ज़्यादा अपना मुनाफा कमाएं, तो ये बड़ा खेल चल रहा है। उत्तर प्रदेश उसका सबसे बड़ा विक्टिम बनने जा रहा है। मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश में तब तक हालात नहीं चेंज होंगे राजनीतिक समीकरण के, जब तक एक नई लीडरशिप खड़ी नहीं होती है। उत्तर प्रदेश शायद उसके इंतजार में है और यही कारण है कि BJP को फ़ायदा मिल रहा है। फिर भी हमारा ये मानना है कि अगर ये दोनों एक साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो BJP बहुत मुश्किल में होगी।
शुक्रिया उर्मिलेश, और अगले हफ्ते हम किसी ऐसे नए मुद्दे पे आपसे फिर फिर चर्चा करेंगे। धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।